ये क्या आ गया एन की वैल्यू दैट इज़ फोर. तो इस क्वेश्चन में हमारे एन की वैल्यू कितनी आ गई है, फोर। ठीक है, सिक्स्थ पार्ट देखो, टू बाई थ्री की power ten, three by two की पावर फाइव। करते हैं इसको सोल्व। अब देखो थ्री बाई टू की पावर टेन, इसको अलग अलग लिख लेते हैं हम, सॉरी टू बाई थ्री है तो टू की पावर टेन, थ्री की पावर टेन मल्टीप्लाई, ये क्या है फाइव टू ज़ा टेन, थ्री बाई टू, तो यहाँ पे हमारे पास थ्री बाई टू की पावर है टेन, इधर क्या है हमारे पास टू बाई थ्री की power n minus two, two n minus two. क्या करेंगे, ये भी अलग लिख लेंगे इसी तरह से, टू की पावर टेन, थ्री की पावर टेन मल्टीप्लाई थ्री की पावर टेन, टू की पावर टेन। ठीक है, यहाँ क्या हो रहा है हमारे पास two by three two n minus two, इधर क्या देखा टू की पावर टेन, इधर टू की पावर टेन अगर ऊपर आएगी टेन माइनस टेन, ये क्या हो जाएगा, इधर ये नीचे चली जाएगी तो भी थ्री की पावर टेन माइनस टेन। ठीक है, नीचे लेके आना हमने, क्यों, क्योंकि टू बाई थ्री इधर सेम बनाने हैं ये। यहाँ क्या हो जाएगा टू बाई थ्री की power two n minus two, ten में से टेन गया ज़ीरो, टेन में से टेन गया ज़ीरो, यानी हमारे पास इधर क्या आ रहा है टू बाई थ्री की होल पावर क्या आ रही है ज़ीरो, और इधर टू बाई थ्री की पावर क्या है टू एन माइनस टू, तो ज़ीरो को कंपेयर करेंगे यानी टू एन माइनस टू किसके इक्वल है ज़ीरो, तो टू एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, उधर जाके प्लस का हो जाएगा, एन की वैल्यू क्या हो जाएगी two divide by two, two divide by two cancel होके क्या आ जाएगा वन। तो इस क्वेश्चन में हमारी एन की वैल्यू क्या आ रही है one. Eighth question last question बचा है, क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसको देखेंगे एन की वैल्यू निकालनी है सेम, नाइन की पावर एन, नाइन को क्या लिखेंगे थ्री की पावर टू मल्टीप्लाई एन, इधर क्या थ्री की पावर टू, इधर थ्री की power n minus twenty seven को क्या लिख सकते हैं थ्री की power three n divided by three की पावर थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन मल्टीप्लाई टू की power three that is one by twenty seven की पावर थ्री। ठीक है, देखो इसको थ्री की पावर क्या हो जाएगी टू एन मल्टीप्लाई, इधर थ्री की पावर प्लस कर दें, इधर टू प्लस एन माइनस इधर क्या हो जाएगी थ्री की power three n divide by नीचे थ्री की पावर फिफ्टीन मल्टीप्लाई टू की पावर थ्री, वन की वन डिवाइड बाई थ्री की पावर थ्री, बेस सेम है पावर फिर से ऐड हो जाएंगी टू एन प्लस एन, देखो इधर क्या हो जाएगा थ्री की power two n plus two plus n minus three की पावर थ्री एन और नीचे थ्री की पावर फिफ्टीन मल्टीप्लाई टू की power three is equal to one by three की पावर थ्री। देखो लाइक टर्म्स हमेशा ऐड होती है, जो एन वाली टर्म है ना ये एन में ही जुड़ेगी, टू और टू नहीं जुड़ेगी, ये टू एन और एन वाली टर्म जुड़ेगी, ठीक है। जो लेटर वाली टर्म्स होती है ना वो जुड़ती है, तो टू एन और वन कितना हो गया थ्री एन, तो थ्री एन प्लस टू हो गया इधर। तो यहाँ हमारे पास क्या हो गया थ्री का three n plus two minus three की power three n divide by नीचे क्या हमारे पास थ्री की पावर फिफ्टीन माइनस मल्टीप्लाई टू की power three one by three की पावर थ्री। सोल्व करो, थ्री एन इधर है, थ्री एन इधर है, बाहर निकाल लेते हैं। थ्री की पावर थ्री एन बाहर आ गया, इधर क्या बचा थ्री की पावर टू, इधर क्या बचा थ्री एन बाहर निकल गया, थ्री की पावर ज़ीरो यानी वन, नीचे क्या बचा थ्री की पावर फिफ्टीन मल्टीप्लाई टू की power three that is one by three की पावर थ्री। अब क्या करेंगे, थ्री की पावर थ्री एन तो एज इट इज़, थ्री की पावर टू क्या होता है थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन में से वन गया एट, ठीक है। नीचे क्या आ गया थ्री की पावर फिफ्टीन मल्टीप्लाई टू की पावर थ्री क्या होती है टू टू ज़ा फोर थ्री, टू टू ज़ा फोर टू ज़ा एट, यहाँ क्या है वन की पावर थ्री ये एज इट इज़। अब ये देखो मल्टीप्लाई में ये इससे कैंसिल, तो ये क्या बचा हमारे पास थ्री, बेस सेम है तो हम इसको क्या लिख सकते हैं थ्री की पावर फिफ्टीन और यहाँ three n one by three की पावर थ्री, बेस सेम है, ये भी ऊपर आएगा, ये ऊपर आएगा तो क्या हो जाएगा माइनस में हो जाएगा क्योंकि ये डिवाइड में है, तो थ्री की power three n minus fifteen किसके इक्वल हो जाएगा, ये भी ऊपर आएगा तो ये क्या हो जाएगा थ्री की पावर माइनस थ्री। तो अब बेस सेम हो गए हमारे पास, अब पावर को कंपेयर करते हैं, three n minus fifteen is equal to minus three, minus का है उधर जाके प्लस का हो जाएगा, थ्री एन किसके इक्वल हो जाएगा फिफ्टीन माइनस थ्री, फिफ्टीन में से थ्री गया ट्वेल्व, थ्री एन की वैल्यू क्या आ गई ट्वेल्व, एन की वैल्यू क्या आ जाएगी मल्टीप्लाई में उधर जाके डिवाइड में हो जाएगा, कैंसिल करा फोर, तो एन की वैल्यू हमारे पास क्या आ गई यहाँ पे फोर। और यहाँ पर हमारी एक्सरसाइज 6.2 होती है कंप्लीट। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ। तब तक अगर आपको कोई भी डाउट आए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।